हे गाइस, देखो सब लोग आज यही जानना चाहते हैं कि मार्केट गिरा क्यों। मार्केट गिरने का दो सबसे बड़ा कारण है और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है मार्केट में। मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप रीज़न यहां पर ढूंढोगे तो यहां देखो, मैं आपको बता देना चाहता हूं, यहां पर कुछ हुआ ही नहीं तो कैसे आपको कुछ मिलेगा। लेकिन यहां से जब कुछ बाहर हुआ है ना, हमें वहां पर भी देखना पड़ता है। और दो ऐसे रीज़न बताऊंगा जिसकी वजह से मार्केट में बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है। ये भी बोल सकते हैं कि बहुत बड़ा प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिला है और सडन गिरावट देखने को मिला है यहाँ पर, जो एक ऐसी बीमारी जो मतलब बोल सकते हैं कि ज़्यादातर लोग उम्मीद भी नहीं कर रहे थे ऐसा हो सकता है। NIFTY में दो परसेंट तक का गिरावट देखने को मिला, लमसम हम दो परसेंट बोल सकते हैं, one point seven seven percent देखने को मिला, जो कि थ्री ट्वेंटी पॉइंट है, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। जब कोविड की वजह से मार्केट गिरना स्टार्ट किया था 2020 में, अ, मार्च 2020 में, तो मार्केट में लगभग जो है यहाँ पर four four five five percent तक का गिरावट देखने को मिलता था। ऐसा गिरावट भी मैंने देखा है करके। सुबह से शाम तक मार्केट कंटिन्यू गिरता रहा, इतना, अ, तेज़ी से मार्केट गिर रहा था कि मैं आपको बता दूं NIFTY फिफ्टी में कोई भी ऐसा स्टॉक नहीं है जिसने मजबूती दिखाया हो। देख लीजिए यहाँ पर, देख लीजिए, कोई भी ऐसा स्टॉक नहीं है। ये सिप्ला, दिविस लैब, ये जो आप टाइटन वगैरह देखने को मिल रहे हैं भैया, ऑलरेडी मतलब मैं आपको बोलूँगा कि ये जो भी आपको देखने को मिला वो एक परसेंट से नीचे है। Zero point two four percent को इसी, इसको किसी तरीके से पॉजिटिविटी में थोड़ी लिया जाता है भाई, इतना थोड़ी पॉजिटिविटी में लिया जाता है, इसको नहीं बोलते हैं पॉजिटिविटी, समझ रहे हो ना। यहाँ पर इसको बोलते हैं नेगेटिविटी, देख लो इसको बोलते, अगर मान लेते हैं अगर आप इसको पॉजिटिव बोलते हो तो इसको क्या बोलोगे कि महा नेगेटिव, कंपनी डूब गई, कहानी खत्म। नहीं, इसको नेगेटिव बोलते हैं, उसको कुछ भी नहीं बोलेंगे, जाने दीजिए उसको, देख लीजिए किस तरीके से पाँच परसेंट सात परसेंट तक का गिरावट देखने को मिला है यहाँ पर। और NIFTY में इतने भयंकर गिरावट देखने को मिला है। देखो हुआ तो जरूर कुछ है, बिना किसी बीमारी का भाई इतना बड़ा प्रॉब्लम तो होगा नहीं। बीमारी का मतलब बिना कोई तो ऐसा प्रॉब्लम है जो मार्केट में सडन आया है, बहुत तेजी से मतलब आया है। तो ये तो हो गया NIFTY की बात। अगर अमेरिका में अगर आप देखोगे तो अमेरिका में भी last working day, last working day में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, जो कि ये भी दो परसेंट तक का गिरावट था, बहुत भयंकर। जैसे हम परसेंटेज में देखते हैं, आज इंडिया में आपको दो परसेंट तक का गिरावट देखने को मिला, लेकिन लास्ट में थोड़ा बहुत रिकवर भी हो गया था। लेकिन, लेकिन पिछले पाँच दिनों में मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है और पिछले एक महीने में देखोगे तो बाजार तीन से चार परसेंट यहाँ पर टूटने का कोशिश किया है, फोर पॉइंट फाइव परसेंट तक का एक महीने में। यह है अमेरिका में इतना ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। ध्यान से रीज़न समझिएगा। देखो पूरा वर्ल्ड मतलब पूरी दुनिया, पूरी पृथ्वी केवल दो देशों पर ज़्यादा डिपेंडेंट है। मतलब पूरा वर्ल्ड का अगर स्टॉक मार्केट को हम इकट्ठा भी कर देंगे ना, इकट्ठा भी कर देंगे तो केवल दो देशों ने ही इसको कैप्चर कर रखा है। देखो पहला है यूएस, अमेरिका। अमेरिका मतलब स्टॉक मार्केट की दुनिया में अगर आप देखोगे ना तो बोला जाता है कि मतलब फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक का एक्सपोजर वो खुद ही रखता, अकेला वन मैन आर्मी जिसको बोलते हैं ना, वो चाहे तो कुछ भी कर सकता कहीं पर भी। अच्छा एक बात बताओ, अगर वहाँ के फेड जो रिज-, मान लेते हैं वहाँ के, अ, इंटरेस्ट रेट अगर वो बढ़ाते हैं तो भाई बाकी लोगों को बीमारी क्यों होती है? हाँ क्यों होती है? सऊदी अरब में या जर्मनी में, फ्रांस में, यहाँ पर कभी कुछ होता है तो क्यों नहीं खबर आता है भाई, क्यों नहीं खबर आता? कनाडा में अगर कुछ हो जाता है तो क्यों नहीं खबर आता? इनको कौन देखने वाला भाई, कोई देखने वाला नहीं है।
कोई दिखने इनसे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इनसे कई गुना बड़ा है अमेरिका, कई गुना बड़ा है। मतलब अगर देखोगे तो ये सबको अगर हम इकट्ठा भी कर देंगे ना तो अमेरिका अकेला है। यहाँ पर देख लीजिए, ये है फर्स्ट वाला अमेरिका है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो गई। अब क्या है अमेरिका के अंदर प्रॉब्लम, वो देखिए ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले आप मार्केट को यहाँ पर रियलाइज कीजिए। पिछले एक सालों में केवल आठ परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, नॉर्मल है और, और, और कुछ नहीं है, केवल एक सालों से आठ परसेंट की गिरावट देखने को मिला और जो ज़्यादा नीचे था वो अठारह या बीस परसेंट तक का गिरावट देखने को मिला। अब लोग बोलेंगे ज़्यादा नहीं है आठ, देखो आठ दस परसेंट तक का गिरावट नॉर्मल होता है, वो भी केवल एक साल में। आप देखिए रियल वर्ल्ड किसको बोलते हैं, नेटफ्लिक्स। अगर ये देखो तो कंपनी पूरी तरीके से समझो कि खत्म ही हो चुकी है। यहाँ पर देख लीजिए किस तरीके से गिरावट देखने को मिला है। गिरावट पहले आप देख लीजिए किस तरीके से गिरावट यहाँ पर देखने को मिला, बहुत भयंकर गिरावट देखने को मिला। अगर हम इसको देखते हैं कि टॉप टू बॉटम कितना स्टॉक गिरा है नीचे से ऊपर, तो भाई 69 मतलब 70 परसेंट तक ये गिर चुका, देख लीजिए 72 परसेंट, इतना भयंकर गिरावट देखने को मिला। दूसरा दिखाता हूँ एप्पल, समझ रहे हो ना, एप्पल एक ऐसा प्रोडक्ट है इतना महंगा है लेकिन फिर भी लोग खरीदना चाहते हैं। अगर ये देखोगे तो भाई इसमें भी crash देखने को मिल रहा है। इतनी बड़ी इतनी ताकतवर कंपनी, मतलब ये एक ऐसा प्रोडक्ट है। देखो क्या होता है ना कि दो टाइप की कंपनी होती है। एक क्या होता है कि अपना ये प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट का प्राइस अगर बढ़ा देना तो लोग नहीं खरीदते हैं, नहीं खरीदते हैं। और एक ऐसी कंपनी होती है जो अपना प्रोडक्ट का प्राइस दो तीन गुना चार पाँच गुना भी बढ़ा दे तो लोग बोलते हैं कि भाई कब लॉन्च कर रहे हो प्रोडक्ट, जल्दी ला, मैं पैसे तैयार रखा हूँ घर जमीन बेचने के लिए, सब बेच बाच के वो लोग खरीदेंगे। ऐसा वो क्या होता है कि भाई कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं ना जहां पर प्राइस मैटर नहीं करता, लोग खरीदेंगे कितना भी प्राइस वहां पर चेंज हो जाए करके, वो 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 होता है एप्पल जैसे स्टॉक, एप्पल जैसे कंपनी होती है। तो ऐसे स्टॉक्स में अगर आप देखोगे तो ये भी 20 22 या मतलब ये भी मतलब twenty three twenty four percent ये भी गिरावट में देखने को मिला। इतनी बड़ी और मजबूत कंपनी, वर्ल्ड का सबसे बड़ा सबसे बड़ा कंपनी जिसका नाम है अमेजॉन। और ये देखोगे तो क्या हो रहा है कि भाई ये तो भाई पूरी तरीके से crash हो चुका है। ये कंपनी ने दो तीन लाख परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया था। दो तीन लाख का मतलब समझो बहुत बड़ी चीज़ होती है। यहाँ पर अभी भी नाइन्टी थ्री थाउजेंड परसेंट के रिटर्न पर खड़ा है। अगर इसको हम नीचे से देख लेते हैं तो देख लीजिए लमसम टू लाख परसेंट तक का रिटर्न देखने को मिला। कई बार तो ये गिर भी चुका था, कई बार तो ये गिरावट में भी देखने को मिला था। वहाँ से अगर हम देखते हैं तो भाई और बड़ा रिटर्न देखने को मिला। ध्यान से समझिएगा, इतनी बड़ी जो कंपनी है अभी कितना परसेंट गिरावट में देखने को मिला। ऊपर से अगर हम देखते हैं तो ये भी 58 परसेंट मतलब 60 परसेंट तक का गिरावट है इसमें भी, देख लीजिए 50 परसेंट से ज़्यादा गिरावट है। मतलब अमेजोन का मतलब समझो भाई, इंडिया का बच्चा बच्चा जानता है अमेजोन के बारे में, वो भी 50 परसेंट से ज़्यादा गिरा है। टेस्ला, टेस्ला का मतलब समझ ना, नासा में सारा रॉकेट इसी का इस्तेमाल किया जाता है, पूरे वर्ल्ड में इलेक्ट्रिक व्हीकल में सबसे बड़ी कंपनी यही है। अगर ये हम देख लेते हैं तो एक साल में ये 64 परसेंट तक गिरा हुआ है, 64 परसेंट तक। अगर आप टॉप लेवल से इसको देखोगे तो भाई 64 परसेंट से भी ज़्यादा गिरा हुआ है, जो कि मतलब सिक्सटी एट सेवेंटी परसेंट तक गिरा हुआ है। मतलब वर्ल्ड का फर्स्ट या सेकेंड लार्जेस्ट बोल सकते हैं। अमेजॉन टेस्ला में मतलब जो है कि अप एंड डाउन होना, होता रहता है, कभी फर्स्ट कोई और बन जाता है, सेकंड ये बन जाता है, फर्स्ट वो बन जाता है, ऐसा होता रहता है। ये सेवेंटी परसेंट गिरावट में देखने को मिल रहा है, समझ रहे हो। तो अमेरिका में बिजनेस का क्या हाल है ये आप देख लीजिए। फेसबुक के तो बारे में पूछो ही मत भाई, ये फेसबुक बचा भी है या नहीं बचा करके देख लीजिए कितना गिरावट देखने को मिला, मतलब समझो कि एक तरीके से खत्म हो चुका। तो मार्केट थोड़ा गिरा है, लेकिन अमेरिका में जितने बड़े बड़े कंपनी है उनको बहुत भयंकर नुकसान हुआ है, बहुत का मतलब बहुत ही ज़्यादा भयंकर नुकसान देखने को मिला। तो एक चीज़ समझ में आ गया आपको। अब ध्यान से समझिएगा, मैं जो वर्ड इस्तेमाल करने वाला हूँ चाइना, भले ही मैं आपको बता देना चाहता हूं कि चाइना से हम दूर रहना चाहते हैं, लेकिन चाइना वो चीज़ है भाई जो अमेरिका को टक्कर देना चाहता है, अकेला अमेरिका को टक्कर देना चाहता है, समझ रहे हो ना। दस दस लोगों को मिलाएंगे तो अमेरिका एक बनता है, दस देशों को मिला देंगे तो अमेरिका जैसे कंपनी को, अमेरिका जैसे को टक्कर देना बहुत मुश्किल है। और चाइना अकेला टक्कर देने पहुंच चुका है, याद रखिएगा। बस थोड़ा ही बोल सकते हैं कि मतलब 20-30% तक का फर्क यहाँ पर बचा हुआ। और चाइना में क्या हुआ कि भाई चाइना में कोविड से बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो चुका है। चाइना ने इस बात को छुपा के रखा और ये सारी चीज़ें जो है अब लीक होना स्टार्ट हुआ था। और ये चाइना, चाइना में जो है कोविड पिछले एक साल से ही है और इसी वजह से देखोगे तो चाइना में जिस तरीके से कोविड फैल रहा है वहाँ मतलब सारे हॉस्पिटल वगैरह अगर आप देखो तो देखोगे तो फुल हो चुका है, सब कुछ इतना प्रॉब्लम हो चुका है कोविड की वजह से कि भाई अब मतलब बहुत प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो चुका है। देख लीजिए China seeing nearly one million daily Covid cases आपको देखने को मिल रहा है, मतलब भाई बहुत बड़ी चीज़ हो गई, बहुत बड़ा हो गया है कि नहीं। अब ये जो प्रॉब्लम देखने को मिला तो भाई भारत सरकार ने बहुत जल्दी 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 एक्शन लिया है, बहुत जल्दी जल्दी, मतलब इंडिया में बहुत सारे जगहों पे मास्क को कंपलसरी कर दिया गया है। किसी को छींक भी आए तो भाई उसको कोविड टेस्ट कराओ पहले, कोई भी प्रॉब्लम होने से। और अगर आप एयरपोर्ट से आ रहे हो, हवाई जहाज से आ रहे हो, तो भाई अब तो आपको पक्का चेक करना पड़ रहा है। तो सरकार ने मतलब केवल तीन चार दिनों में, तीन से चार दिनों में ये सारे एक्शन ले लिए हैं, मीटिंग बैठाया गया और तुरंत ये सारी चीज़ों का इंप्लीमेंट किया गया। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई कि ये जो कोविड केसेस बढ़ रहा है बहुत प्रॉब्लम है। अब आते हैं मुद्दे पे, जो सिखाना था मैंने आपको रॉ मटेरियल आपके सामने रख दिया। अब मैं फिनिश्ड गुड दिखाता हूं। देखो पूरे दुनिया के स्टॉक मार्केट केवल दो चीज़ों की वजह से बहुत ज़्यादा चलता है, एक अमेरिका, दूसरा चाइना, और ये दोनों प्रॉब्लम में हैं अभी। बात समझ में आए? तो एक तो भाई एक जो मजबूती है, एक जो पिलर है वो हमने ऑलरेडी खो दिया था, दूसरा जो पिलर है अब वो भी खो रहे हैं भाई, और कोई रीज़न नहीं है, तीसरा कोई रीज़न है ही नहीं। इंडिया में कुछ हुआ ही नहीं है, ऐसा इंडिया में कुछ हुआ ही नहीं है जिसकी वजह से इतना बड़ा crash देखने को मिलेगा। बात समझ में आ गया ना? अगर ये दोनों को मिला देते हैं ना, ये दोनों को मिला देते हैं, इंडिया और चाइना को मिला देते हैं, तो भाई ये सामने तो ये, ये सभी लोग में आराम से गिरावट देखने को मिलेगा। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम था। बात समझ में आ गया? क्योंकि चाइना जो है किसी भी चीज़ को बनाने के लिए तैयार है, भले ही इसको आता हो या ना आता हो वो बात की बात है, लेकिन भाई ये मिनटों में सीख के बनाना स्टार्ट करते थे। यहाँ के बच्चे बच्चे भी बहुत एक्सपर्ट होते हैं, टैलेंटेड होते हैं। तो चाइना सारी चीज़ों को बनाता है, केमिकल में सबसे आगे भाई, स्टील, स्टील में तो मैं आपको बोल दूँ कि इंडिया से दस गुना आगे है। कितना मैंने बोला, टेन टाइम्स, ध्यान से सुनिएगा। अगर चाइना को कुछ हो जाएगा तो फिर सोचो कितना बड़ा प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। टेक्सटाइल में भाई मतलब क्या ही बताऊं, मतलब हर चीज़ में, टेक्नोलॉजी में एप्पल का सारा प्रोडक्ट जो है वहाँ पर ही बनता है। मतलब किसी भी चीज़ में चाइना आगे है भाई बनाने के लिए। तो ये प्रॉब्लम हो गया क्योंकि बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर ऑर्डर दिया होगा, बिल्कुल अब सबका ऑर्डर कैंसिल होते हुए नजर आ रहा होगा, सबका ऑर्डर पेंडिंग में होगा, सभी का ऑर्डर मतलब जो है डिले होता हुआ नजर आएगा। तो भाई पेमेंट का प्रॉब्लम होगा और वहाँ पर उनका जो पैसा है वो भी डिप्रिशिएट हो जाएगा। डिप्रिशिएट होने के बाद बहुत सारे लोगों को मतलब बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियों को प्रॉब्लम होगा, जो कि इनडायरेक्ट आपको भी अफेक्ट पड़ेगा, इंडिया को भी। अब इंडिया में तो इंडिया ने भी तो ऑर्डर दिया है, बोला कि भाई वंदे भारत के चार सौ जो वंदे भारत आने वाले हैं उसके व्हील का जो है ऑर्डर चाइना को दिया गया। अब चाइना प्रॉब्लम है तो क्या चाइना ये चीज़ों को सही टाइम पर कर पाएगा, है कि नहीं है? बिल्कुल नहीं कर पाएगा भाई। और वहाँ के गवर्नमेंट तो वहाँ की कंपनी को सपोर्ट करेगी, किसी दूसरे देश को तो सपोर्ट नहीं करेगी क्योंकि वहाँ का प्रॉब्लम है करके। तो ये प्रॉब्लम हो गया है। तो क्या हुआ कि ये दोनों को मतलब प्रॉब्लम हो गया, इस वजह से सभी को प्रॉब्लम देखने को मिला, सभी को याद रखिएगा, और कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा कोई और प्रॉब्लम तो इंडिया में आए नहीं है जिसकी वजह से पता लग रहा है कि कोई प्रॉब्लम है। और जल्दी जल्दी इंडिया में भी जो है आ, मतलब जो है गवर्नमेंट एक्टिव हो चुकी है, चीज़ों को सही तरीके से आ, करना स्टार्ट कर रही है। कोविड की वजह से बहुत सारे रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ेगा, तो लोगों को डर लगना स्टार्ट हो जाएगा कि भाई दोबारा कोविड आ जाएगा तो क्या होगा, बहुत सारे लोग बेरोजगार हो जाएंगे। देखो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हमारा भारत देश, अब भारत देश में केवल दो लोगों को अगर हम बोल दिए बोल देंगे ना कि बैठ जाओ करके, तो इंडिया थप से बैठ जाएगा। कैसे मैं आपको बता देता हूँ, अगर अंबानी को बोल दिया जाता है बैठ जाने के लिए और अदानी को नहीं मान लेते हैं, अंबा नहीं तो अंबानी अदानी को नहीं बोल देते ना, या तो फिर अंबानी टाटा को बोल देते हैं। ये तीनों में से किसी दो प्लेयर को भी अगर हम बोल देते हैं कि भाई आप अपने बिजनेस को बंद कर दो इंडिया में, अंदाजा भी है कि क्या होगा इंडिया का, अंदाजा भी है। अकेले टाटा ग्रुप पता है नौ से छः से दस लाख लोगों को, छः लाख से लेकर दस लाख लोगों को रोजगार देती है। मतलब समझ लो कितने घर में खाना पकता है इन कंपनियों की वजह से, कितने लोगों को रोजगार मिलता है, कितने पढ़े लिखे लोग इस कंपनी में नौकरी करते होंगे, समझ रहे हो ना। तो केवल दो कंपनियों को अगर हम बैठा देना भारत में, ये अदानी, टाटा या रिलायंस, तीनों में से किसी दो को, तो कितना बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। सोचो कितने पढ़े लिखे लोग, टैलेंटेड लोग जिन्होंने बचपन से मेहनत किया होगा और बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग टीसीएस जैसे कंपनी में काम कर रहे होंगे। सोचो तो अगर दो कंपनी को बंद किया जाए तो क्या दो कंपनी में भारत निर्भर है क्या? नहीं, और सारी कंपनी है, लेकिन दो को बंद कर दोगे तो क्या होगा? बहुत बड़ा crash देखने को मिलेगा, सरकार के हाथ से बहुत बड़ा टैक्स चला जाएगा, बहुत बड़ा जो डेवलपमेंट का प्लान होगा, आइडिया होगा, उसको कट करना पड़ जाएगा। अगले बजट में देखो कितना बड़ा प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगी, इतनी बेरोजगारी बढ़ जाएगी कि सरकार कुछ नहीं कर पाएगी, समझ रहे हो ना। इत-, तो इसीलिए क्या होता है कि कभी-कभी हमें सिचुएशन को समझना चाहिए।
तो चाइना अमेरिका जब तक पॉजिटिव न्यूज़ नहीं देते हैं इंडिया में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। और मुझे कोई नज़र प्रॉब्लम नज़र नहीं आया, अगर आपको नजर आया तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, और भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में होगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।